जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। उम्मीद करूंगा एकदम बेहतरीन होंगे, एकदम शानदार होंगे। और सारे प्यारे दोस्त जानते हैं कि हमने आपका जो अवतार 2.0 बैच है उसमें हिस्ट्री को शुरू किया है मॉडर्न हिस्ट्री से। मॉडर्न हिस्ट्री से क्यों शुरू किया है ये मैं आपको बता चुका हूँ, क्योंकि ये क्लास हमारी पहले अवतार बैच और साथ में यूपीएसआई बैच में कंबाइंड चल रही थी, जिसमें हम लोग आपका एंशिएंट और मिडाइवल को ख़त्म कर चुके थे। तो यहाँ पर हिस्ट्री आपको पहले मॉडर्न हिस्ट्री और मॉडर्न के बाद में फिर आपको, क्योंकि बाकी दोनों कोर्सेज का ख़त्म हो जाएगा, तो आपके लिए एंशिएंट और मिडिवल तब कराया जाएगा। इतनी बात समझ में आती है सब लोगों को? जी हाँ। तो आज की दूसरी क्लास में दोस्त हम पढ़ने वाले हैं आपका भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी, जो भारत में एक व्यापार करने आई, ठीक है, जिसने चाय के व्यापार शुरू किया और धीरे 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 पूरे देश पर राज कर लिया। कैसे आए, क्या उन्होंने यहाँ पर संघर्ष किया और कैसे चंद लोगों ने इतने बड़े देश पर अपना कंट्रोल कर लिया, कैसे उनसे भी पहले आई जो शक्तियाँ उनसे ज़्यादा, या बोले कि जो यूरोपीय शक्तियाँ जो उनसे ज़्यादा पावरफुल थी उनको उन्होंने रिप्लेस कर दिया और उनकी जगह अपनी जगह बना ली, ठीक है। तो ये चीज़ें हम आज की क्लास में पढ़ेंगे, धीरे धीरे हम जानते रहेंगे। मैं एक बार आप सारे प्यारे दोस्तों को बता देना चाहता हूँ कि आज ये यूट्यूब पर आपकी दूसरी क्लास है, ठीक है, और इसके बाद जो क्लास होगी सीधे हम मंडे मिलेंगे एप्लीकेशन पे, ओके। तो ये मैथ्स की क्लास है। टाइम टेबल आप सब लोगों के पास अब तो पहुंच ही चुका होगा। टाइम टेबल सबके पास है ना? एक बार थम्स अप करके बताएंगे, सब लोग टाइम टेबल अब जान ही चुके होंगे। ये बैच की फ़ीस है सिक्स फोर्टी और सेवन डबल नाइन हो जाएगी ये, मतलब कि आपका कल के बाद में, ओके मित्र। तो हिस्ट्री की क्लास हम सीधे मंडे एप्लीकेशन में मिलने वाले होंगे। अपने निजी कार्यों की वजह से मैं दो दिन नहीं रह पाऊंगा, तो उसके लिए रियली सॉरी एडवांस में, ओके। ये भारत का मैप है और भारत के मैप से पहले मैं आपको कुछ बता दूं दोस्त। यहाँ पर बताएंगे, कल मैंने आपको बताया कि भारत में कौन सी विदेशी शक्ति सबसे पहले आई। एक बार बोलेंगे सारे दोस्त तो आप कहेंगे भैया पुर्तगाली सबसे पहले आए। और पुर्तगाली भारत में कब आए? 1498 में। पुर्तगाली देश में कब आए थे? कल हमने ये जाना था पुर्तगालियों का क्या प्रभाव रहा देश में, कैसे कैसे उन्होंने अपने साम्राज्य को बढ़ाया। तो पुर्तगाली चौदह सौ अट्ठानवे में आए। अंग्रेजों से पहले आए कि नहीं? आप कहेंगे जी हाँ। तो अंग्रेजों से पहले आए और भारत में व्यापार भी कर रहे थे, तो अंग्रेजों के मुकाबले भारत में ज़्यादा शक्ति इनके पास थी या नहीं? यस और नो। आप कहेंगे जी हाँ भैया, इनके पास ज़्यादा शक्ति थी। तो अंग्रेज जब यहाँ पर आएंगे उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज कौन रहा? वो शक्तियाँ जो उनसे पहले आ चुकी हैं, तो उनको रिप्लेस करना है। तो उसी क्रम को हमको जानना है। मैंने आपको जब अकबर पढ़ाया था दोस्त, पुराने छात्रों से पूछना चाहूँगा, अकबर के टाइम पर एक अंग्रेज आया था। अकबर के टाइम पर अंग्रेज आया था एक सबसे पहले भारत, मैंने आपको बताया स्टीफन्स थॉमस।
किस ईयर में आया ये मैं आपसे पूछना चाहूँगा। स्टीफंस थॉमस भारत कब आया? तो आप कहेंगे स्टीफंस थॉमस भारत में आया था जी 1579 में, और एक अंग्रेज आया रॉल्फ फिच। ये दो अंग्रेज हैं जो भारत आए थे। रॉल्फ फिच ये 1583 में आया, अकबर के ही टाइम पर आया। तो भारत आने वाला पहला अंग्रेज कोई यदि आपसे पूछे तो आप कहेंगे भारत आने वाला पहला अंग्रेज कौन है? स्टीफंस थॉमस है। ये पहला ब्रिटिशर है, पहला अंग्रेज है। अच्छा, तो इसने तो कुछ ज़्यादा लिखा है नहीं स्टीफंस थॉमस ने इंडिया के बारे में। ये रॉल्फ फिच जब भारत आया 1583 में तो बहुत दिन तक यहाँ रहा। इसने देखा अकबर क्या काम करता है, भारत की क्या स्थिति है, कहाँ भारत कमज़ोर है, भारत में कितना अभाव आपका चीज़ों की समृद्धता है, कितनी प्रॉस्पेरिटी है। तो भारत की समृद्धता को इसने लिखा है। इसने बताया भैया भारत में बहुत पैसा है, अकबर के पास आपका पाँच हज़ार हाथी हैं, एक हज़ार चीते हैं, दस करोड़ रुपए नगद रख रखे हैं अकबर ने। ये सब चीज़ों का इसने पता लगा लिया। भारत की समृद्धता यानी कि भारत कितना प्रोस्पेरिट प्रॉस्पेरिटी है भारत की, कितना प्रॉस्परस भारत इंडिया है आपका, तो इसके बारे में ये बात बताता है। अब ये बेचारा आया तो इन सब चीज़ों का पता लगाने, लेकिन लेट पहुंचा। लेट पहुंचा तो इसको मरा घोषित कर दिया गया था ब्रिटेन में। इसकी वसीयत भी पढ़ के बता दी गई जो इसने नहीं बनाई। इसके मरने से पहले इसकी वसीयत पढ़ दी गई थी ब्रिटेन में। ये गया भाई साहब, ये कह रहा भाई साहब मुझको क्यों मार रहे हो, मैं तो जिंदा हूँ, मैं ही हूँ रॉल्फ फिच। तो इसने जाकर के फिर बताया। तो ये मैसेज मतलब ये गया था आपका लगभग 1594 के पास में। तो ब्रिटेन की जो रानी थी उस समय, तो वहां पर तब गठन हुआ आपका ईस्ट इंडिया कंपनी का कि भैया व्यापार करना है ना, इंडिया के साथ करो। तो ये ईस्ट इंडिया कंपनी का जो गठन है ये किसके विवरण की वजह से हुआ कि रॉल्फ फिच ने जाकर के बताया कि वहां बिजनेस के अवसर हैं। ठीक है, तो क्या बोलेंगे आपका ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के पीछे का बैकग्राउंड ये है कि किस आदमी की वजह से ईस्ट इंडिया कंपनी का विचार आया। अब भारत में अंग्रेजों का आगमन सुनिए। अकबर के समय पर क्या हुआ, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई। और मुझे बताइए ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई? क्या बोलोगे? 1600 एडी में। और कभी आपसे डेट पूछे तो 31 दिसंबर सन 1600 में स्थापना हुई ईस्ट इंडिया कंपनी। आज आप जानते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी एक भारतीय है। अगर मैं आपसे बताऊं कि आज जो ये ईस्ट इंडिया कंपनी है हमारे देश के एक इंडियन है, मतलब भारतीय मूल के हैं, संजीव मेहता, चॉकलेट बेचते हैं, इसको खरीद लिया उन्होंने, बड़ी खुशी हुई होगी भैया बचपन से पढ़ते आ रही ईस्ट इंडिया कंपनी, हमारे किसी भारतीय नहीं खरीद ली जी। जी हाँ, संजीव मेहता जी इसकी ऑनरशिप ले चुके हैं और आज वो ऑनलाइन चॉकलेट, कॉफ़ी ये सब बेचते हैं। यही है जिन्होंने हमारे ऊपर शासन किया 200 वर्षों तक।
ठीक है जी, ईस्ट इंडिया कंपनी दरअसल में उस समय ब्रिटेन की महारानी थी। आप सब लोगों को पता होना चाहिए ब्रिटेन में राजवंश चलता है, क्योंकि राजा का बेटा ही वहाँ पर राजा बनता है। तो वहाँ पर रानी एलिजाबेथ गद्दी पर थी, जो पंद्रह सौ अट्ठावन से सोलह सौ तीन, पंद्रह सौ अट्ठावन से सोलह सौ तीन तक ब्रिटेन की गद्दी पर रही हैं। तो एलिजाबेथ के पास जब लोग गए ईस्ट इंडिया कंपनी बनाने के लिए, तो एलिजाबेथ ने पंद्रह वर्षों का एक चार्टर दे दिया। चार्टर का मतलब एक घोषणा पत्र कि ठीक है, तुम लोग कहाँ जाकर के पूर्व के देशों के साथ जाकर के व्यापार कर सकते हो। आप सारे दोस्त जानते हैं कि यूरोप से अगर मैं बात करूं भारत की तो क्या दिशा है, क्या कहेंगे आप, दिशा क्या होगी? तो आप कहेंगे भैया ये पूर्व में था। तो दक्षिण एशिया के देशों के साथ में भी और भारत के साथ में विशेषतः इस व्यापार के लिए क्या दे दिया गया, इसको पंद्रह साल की परमिशन दे दी गई। कोई दिक्कत? पूर्वी देशों के साथ व्यापार के लिए। सन 1615 में स्टुअर्ट वंश का एक शासक गद्दी पर आया, जेम्स प्रथम। जेम्स प्रथम की अगर मैं बात करूं, ये 1603 से 1625 तक गद्दी पर रहा था। तो इसने अनिश्चित समय के लिए, उसने तो बोला कितने साल बिजनेस कर सकते हो, सारे दोस्त बोलेंगे एक बार कमेंट सेक्शन में। एलिजाबेथ कहती है कि तुमको जो परमिशन मिल रही है इंडिया के साथ व्यापार की, तो वो पंद्रह साल के लिए है। लेकिन जैसे ही जेम्स प्रथम आया, जेम्स प्रथम कहता है कि अब तुम्हारी भैया मर्जी है, जब तक तुम चाहे बिजनेस करना चाहते हो तब तक करिए। तो इसने इसको कर दिया अनिश्चित समय के लिए कि जब तक तुम्हारी मर्जी तुम इस व्यापार को कर सकते हो। और ये ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आ गई, सोलह सौ में स्थापित हुई थी ईस्ट इंडिया कंपनी। आज इसका नया फॉर्मेट है। दरअसल में उस समय तो अठारह सौ सत्तावन का एक विद्रोह, कितने लोग जानते हैं इसके बारे में, यस और नो? अठारह सौ सत्तावन में एक विद्रोह हुआ भारत में, हम लोग पढ़ेंगे इसको इतिहास में। इसके बाद में अठारह सौ चौहत्तर में ये ईस्ट इंडिया कंपनी क्या हो गई थी, इसका कार्य खत्म हो गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना काम बंद कर दिया था। तो भारत आने की राह आसान तो थी नहीं, तो भारत आएंगे कैसे, ये क्रम हमको पढ़ना है कि भारत कौन व्यक्ति आया सबसे पहले व्यापार के लिए, हॉकिंस। अंग्रेज पहला ये नहीं है, पहला अंग्रेज कौन लिखोगे, स्टीफन्स थॉमस, वो आया था घूमने, इंडिया विजिट करने। रॉल्फिच दूसरा अंग्रेज है 1583, ये व्यापार के लिए आया। इस आदमी को किसने भेजा है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भेजा इसको। ये सन 1608 में सूरत पहुंचा। सूरत यानी कि कहां पर है, गुजरात में। तो गुजरात के बंदरगाह पर ये जैसे ही पहुंचता है, अब आप कहेंगे भैया उस टाइम तो आपने बताया था कि पुर्तगालियों ने ये कह रखा था कि पूरे के पूरे जो अरब सागर है इसमें पुर्तगालियों का कंट्रोल था। ये बात मैंने आपको बताई थी कि उन्होंने ब्लू वाटर पॉलिसी लॉन्च कर रखी थी।
और कोई भी इस क्षेत्र में आए तो क्या बोलेंगे, उनको परमिशन की जरूरत थी, जिसको बाद में किसने, अल्बुकर्क ने हटा भी दिया था। तो आप कहेंगे भैया ये सारा एरिया तो पुर्तगालियों के कब्जे का एरिया था, तो पुर्तगालियों ने इन अंग्रेजों को जाने दिया होगा? नहीं जी, इसने सूरत में आकर के जैसे ही अंग्रेजों के तीन जहाज आए थे, एक जहाज था इनका रेड ड्रैगन, रेड ड्रैगन एक जहाज आया, ठीक है, एक कंसेंट जहाज था, और तीसरा जहाज था इनका आपका हेक्टर। इसी हेक्टर जहाज पर सवार था आपका हॉकिंस। हॉकिंस इसी का कैप्टन है, हॉकिंस कुकर नहीं है। हॉकिंस किस जहाज का कैप्टन था? हेक्टर जहाज का कैप्टन था। पुर्तगालियों ने एकदम से पकड़ लिया इनको, बोला हो चाचा कहाँ जाते हो, ये तुम्हारी जगह नहीं है, ये पुर्तगालियों के कब्जे की जगह है, यहाँ आते हो तो कुछ देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। अब हॉकिंस अपने साथ गिफ्ट लेके गया था बहुत सारे, पुर्तगालियों को उसने बहुत सारे गिफ्ट दिए, इन तीन जहाजों में गिफ्ट थे। दरअसल में हॉकिंस जा रहा था अकबर से मिलने, उसको पता नहीं था अकबर की मौत हो चुकी है, क्योंकि रॉल्फ फिच ने जो विवरण दिया जाकर उसने बताया कि भारत में अकबर से जाके मिलो, बड़ा दयावान है, परमिशन दे देगा। तो ये लोग तो अकबर से मिलने आए थे, तो गिफ्ट वगैरह लेके आए बहुत सारे। अब वो ले लिए सारे के सारे गिफ्ट, किसने? पुर्तगालियों ने। थोड़े से गिफ्ट छोड़े, तो बेचारा थोड़े से गिफ्ट लेकर के मुगल दरबार जो उस समय फतेहपुर सीकरी में लगता था 1609 में पहुंचा। अब ज्यादा कुछ तो है नहीं देने के लिए, ठीक है, आगे आएंगे। ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से आने वाला ये प्रथम व्यापारी है, जहांगीर के समय आया, जहांगीर का शासनकाल ये है। कितने दोस्त बता सकते हैं कि जहांगीर मुगल साम्राज्य में किस क्रम का शासक था? तो आप लोगों को पता होना चाहिए, मुगलों में आपका बाबर 1526 1530, हुमायूं 1530 से 1540, फिर 1556 से 1555 से 1556 सरहिंद के युद्ध के द्वारा आया। 1556 से 1605 तक कौन था? आपका अकबर था, और अकबर के बाद में उसका बेटा जहांगीर, जिसको हम सलीम कहते हैं, 1605 से 1627 तक गद्दी पर था। सारे दोस्तों का उत्तर ठीक आया है, चौथे नंबर का शासक था। ठीक है भैया, तो जहांगीर के समय आया। अब जब जहांगीर इसके पास आया तो जहांगीर देखना, हॉकिंस को जहांगीर ने इंग्लिश खान की उपाधि दी। इंग्लिश खान क्या होता है? मतलब जहांगीर ने एक बात सुनी लोगों के द्वारा कि भैया, किसने? हॉकिंस ने। हॉकिंस ने एक बात सुनी कि भैया ये जहांगीर बड़ा अच्छा है, अपने पिता अकबर की तरह बड़ा अच्छा है, लेकिन जब ये गया तो इसको एहसास हुआ भैया अच्छा वच्चा कुछ नहीं है, क्योंकि दरबार में गया, गिफ्ट लेके गया, बहुत सारी पेंटिंग्स थी उसमें सुंदर। तो जहांगीर का तो चित्रकला में बड़ा मन लगता था। जहांगीर के टाइम को हम चित्रकला का स्वर्णकाल भी कहते हैं। जहांगीर पेंटिंग्स देख के बड़ा खुश हुआ, गले लगा लिया उसने हॉकिंस को, you are my brother.
ठीक है, दो भाषी होते थे, ऐसे मत समझना कि एक दूसरे की भाषा समझते थे, लेकिन ये बड़ा चालू है। इसने क्या काम किया महाराज ने, इसने पहले तो उर्दू बोलनी सीखी। देखो कितना चालू है, हॉकिंस ने पहले तो उर्दू बोलनी सीखी, और जो कपड़े होते थे राज दरबार के, जो मुस्लिम समुदाय के कपड़े होते थे, उनको पहन के दरबार में रहने लगा और उर्दू भी सीख गया। अब इससे उर्दू में बात करता था। अंग्रेज आदमी उर्दू में बात करे, जहांगीर ने देखा इसको, अरे भाई ये तो बहुत कमाल का आदमी है, अंग्रेज उर्दू बोल रहा। तो इसने बोला ये ऐसा अंग्रेज है जो खान साहब की तरह उर्दू बोलता है, तो इसको इंग्लिश खान कह दिया और बड़ा सम्मान दिया। सम्मान दिया, 400 जात का इसको मनसब बनाया। अब आप सोचेंगे 400 जात का, तो जब मैं मुगल सिस्टम आपको पढ़ाऊंगा तब मैं बताऊंगा अकबर ने एक प्रथा शुरू की थी 1575 में, जिसको हम मनसबदारी कहते हैं। मनसबदारी का मतलब इतने घोड़ों की सेवा, उनको जितने 400 तो 400 अतिरिक्त घोड़े भी रखने पड़ते थे, 800 घोड़ों की सेवा जिसके लिए वेतन राजा देता था। ठीक है, अब हॉकिंस इतने दिन रहा बेचारा, हॉकिंस को समझना, हॉकिंस कोशिश कर रहा है रोज कि भैया कैसे ही इसको व्यापार के लिए मना लूं, एक दिन तो आएगा जब मैं इससे बात छेड़ूंगा। डेढ़ वर्ष गुजर गया। अब भैया क्यों नहीं कह पाता इससे? क्योंकि जो खबर इसने सुनी थी कि जहांगीर बहुत अच्छा है, वो खबर झूठी निकल गई। इसने देखा एक दिन दरबार में एक आदमी से जहांगीर ने चीन से एक चाय का प्याला मंगवा रखा था जिसमें जहांगीर चाय पीता था। गलती से वो प्याला टूट गया, तो जहांगीर ने उस आदमी को पैदल चाइना भेजा, पैदल चीन भेजा कि पैदल जाओगे और ये ठीक करा के लाओगे। एक सैनिक जिसने हॉकिंस के सामने वेतन बढ़ाने की मांग की, मतलब वजीर ही था, सैनिक से भी आप समझिए थोड़ा आ, सैनिक टुकड़ी का एक कमांडर था, उसको उसने चीते के पिंजरे में डलवा दिया। <laughs> अब भैया हॉकिंस और ये कह दे, उसने सोचा यार ऐसा ना हो कि मैं इससे बोलूं और बात बिगड़ जाए, कुछ बात बिगड़ गई तो दिक्कत हो जाएगी, पता नहीं किस पिंजरे में, ऐसा ना हो कहीं ये बोल दे कि इसके पीछे पीछे सेना जाएगी और ये ब्रिटेन तक पैदल जाएगा, बड़ी दिक्कत थी। कहने की मतलब ये है कि भैया ये हॉकिंस समय का इंतजार करता रहा और इसके हाथ कुछ नहीं लगा, ना ऐसा मौका आया कभी, क्योंकि जो जहांगीर है वो बहुत बड़ा शराबी था और हॉकिंस भी बड़ा शराबी था, तो दोनों पक्के दोस्त बन गए, दोनों बड़े शराबी। इनकी सिर्फ वो हमेशा ये कुछ बात करने को मन करे उसका, वो हर बात को लेकर के जहांगीर शराबों पर मोड़ दे। और इसको तो सिर्फ इसलिए रखा है क्योंकि इस समय पर जो अंग्रेज आ रहे थे उनसे जहांगीर सिर्फ शराब मंगाता था विदेशी।
तो भैया क्या हुआ, हॉकिंस की बात नहीं बन पाई और इतने में बाकी दरबारियों को भी पता चल गया कि यार हॉकिंस जो है ना ये ये कुछ ना कुछ कोशिश करता रहता है, ये पक्का कुछ चाल चल रहा है। तो लोगों ने भड़काना शुरू कर दिया जहांगीर को कि इस अंग्रेज को यहाँ से भगाओ। तो भैया अंग्रेज को भगा दिया गया। ठीक है, हॉकिंस बेचारा 1611 में वापस चला गया। समझ गए इस बात को, क्या हो गया, वापस चला गया। किस जहाज से आया था जरा बताएंगे? तो सारे दोस्तों का उत्तर आना चाहिए भैया हेक्टर जहाज कैप्टन था ये, उसको लेकर के आया 1611 में। अब उसने जब वो वापस गया तो उसने बताया भैया वहां दाल नहीं गलेगी क्योंकि वहां तो पुर्तगालियों का प्रभाव है, तो पहले पुर्तगालियों को हराइए जा करके। जब सुनेंगे ये नहीं, जहांगीर वांगीर कोई नहीं सुनता, उसके पास बहुत अच्छा पैसा है और हमारे पास कुछ ऐसा देने को है भी नहीं उसको कि जाके उसको दे दो और वो हमारी बात मान जाएगा। तो मिडल्टन को भेजा गया। मिडल्टन और मिडल्टन का साथी कौन था, मैंने कल आपको बताया स्वाली के वॉर में, स्वाली के वॉर में जो 1612 में हुआ, पुर्तगालियों को हरा दिया गया, थॉमस बेस्ट। क्या बोलोगे, मिडल्टन का साथी कौन था, कल मैंने आपको बताया थॉमस बेस्ट। तो क्योंकि क्या बोलेंगे कि भैया ये सुनेंगे ही नहीं। अब अंग्रेजों के कान पर जू, अंग्रेजों के कान पर नहीं, अंग्रेजों ने किसको हरा दिया, पुर्तगालियों को, तो पुर्तगाली प्रभाव कम हुआ, तो जहांगीर के कान पर जू रहेंगी। ओ हो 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 हो, ये तो बड़े ताकतवर हैं, पुर्तगाली हरा दिए, जो सौ साल से यहाँ बिजनेस कर रहे थे, जिनका सब कुछ वो हरा दिए इन्होंने। बोले जी हाँ महाराज जहाँपनाह हरा दिए गए हैं। बोला बेटा कहीं ऐसा ना हो कल को हमें मार लगा दें, इनके साथ हो लो। तो यहां पर फिर क्या हो गया कि बादशाह से इनको 1611 में, ठीक है, जैसे ही मिडल्टन और ये इसके बारे में अंत का युद्ध है, इसको कहते हैं सोलह सौ ग्यारह बारह में मसूलीपट्टनम आंध्र प्रदेश में, क्योंकि उत्तर में तो परमिशन नहीं मिल रही थी जहांगीर से, तो इन्होंने 1611 में एक अस्थाई नॉन परमानेंट अपना सामान रखने के लिए, क्योंकि बिजनेस करना था इनको, एक अस्थाई कोठी खोल ली, एक जगह बना लिया, एक वेयर हाउस बना लिया इन्होंने। 1613 में जब स्वाली इन्होंने जीत लिया, स्वाली कहां पर हुआ था, ये सूरत में ही हुआ था, तो सूरत वाला इलाका किसके कंट्रोल में आ गया, गुजरात का, अंग्रेजों के कंट्रोल में, अंग्रेजों के कंट्रोल पे। 1613 में सूरत में इन्होंने स्थायी यानी कि परमानेंट एक व्यापारिक कोठी खोली। बहुत बढ़िया व्यापारिक कोठी खोली। बेटा नोट्स के लिए कोई मत लिखो कमेंट सेक्शन में, ये बोलो जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो समझ में आ रहा है या नहीं। नहीं तो आप, मैं कह रहा हूँ दस बीस सालों तक भी नोट्स बनाते रहोगे तब भी नोट्स पूरे नहीं होंगे आपके। ये आपको एज it is मिलेगी पीडीएफ, नोट्स आराम से लिख लेना। मैंने कहा जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ उसके एडवांस पीडीएफ मिल जाएगी, खूब सजा के लिखना। जिनको नोट्स बनाने का शौक है बहुत अच्छे से लिखना। और मैं कहूँगा अच्छे बच्चों से कि शॉर्ट नोट्स बनाया करो छोटे छोटे अपने, ताकि आपको चीज़ें याद रहें। बस।
तो ध्यान देंगे पढ़ाई में। 1615 में थॉमस रो, इसको थॉमस रो बोलते हैं, थॉमस रो ने जहांगीर के दरबार में आया और ये वो आदमी है जिसको जेम्स प्रथम, उस समय जेम्स प्रथम ही था, जेम्स प्रथम ने भेजा, ठीक है, जेम्स प्रथम ने उसको भेजा। और भैया ये बड़ा चालू था, ये पेंटिंग लेके आया जहांगीर के लिए, बहुत अच्छी अच्छी, क्योंकि पता चल गया था शिकारी कुत्ते जो बहुत पसंद थे, शिकार करने वाले कुत्ते लेके आया जहांगीर के लिए, महंगी शराब, ठीक है, महंगी शराब लेके आया, वाइन वाइन लेके आ गया इसके लिए, ये लो। अब जहांगीर क्या, जहांगीर तो खुश है एकदम से। अब क्योंकि पुर्तगालियों का प्रभाव भी खत्म हो चुका था तो इसने क्या बोल दिया कि ठीक है भैया आप व्यापार कर सकते हैं। तो थॉमस रो ने मना लिया था जहांगीर को, क्योंकि एक कूटनीतिक व्यक्ति था, कहने की बात है कि वो मान गया, ठीक है। 1633 बालासोर उड़ीसा में व्यापारिक कोठी खोली ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपनी व्यापारिक कोठी या एक अड्डा कहां पर बनाया, 1633 इंपॉर्टेंट है। अब अंग्रेज भारत में व्यापार करने लग गए, व्यापार करते रहे, ठीक है। जो सामान था यहाँ से, जो मसाले आदि थे, कपड़े आदि का या अन्य चीज़ों का व्यापार यहाँ से करने लगे, ठीक है। अब व्यापार करते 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 अन्य कंपनियां भी व्यापार कर रही थी, तो टकराव होगा कि नहीं होगा? बोले जी टकराव होगा या नहीं होगा? आप कहेंगे जी भैया एक टक्कर तो बनती है। ऐसे ही वर्ष आ गया सन 1717 का। फर्रुखसियर एक शासक था, फर्रुखसियर मुगल शासक है, 1713 से 1719 तक ये गद्दी पे रहा, घृणित शासक इसको हम कहते हैं। याद है ये मैंने आपको बताया था, पुराने छात्रों से प्रश्न कर रहा हूं मैं, मैंने आपको बताया था मुगलों को पढ़ाते समय कि आपका फर्रुखसियर जो है वो सैयद बंधुओं की वजह से गद्दी पर था और उसको घृणित शासक क्यों कहते हैं उसके बाद जानेंगे। तो इसने एक दस्तक जारी किया, दस्तक मतलब एक घोषणा पत्र इसने जारी किया, और उस घोषणा पत्र से क्या हुआ कि दस हजार रुपये वार्षिक में सूरत के सभी टैक्स माफ करके किसको दे दिए, ईस्ट इंडिया कंपनी को। बोले तुम्हारी जितनी मर्जी आप सूरत में बिजनेस कीजिए, बस एक काम करना है, दस हजार रुपये पूरे साल के देने, जितनी मर्जी जो व्यापार करना वो कीजिए, ठीक है। तीन हजार रुपये वार्षिक में, ये भी एनुअली है, तीन हजार रुपये वार्षिक में बंगाल, बिहार और उड़ीसा में भी क्या दे दिया, टैक्स फ्री बिजनेस। बोले भैया जितना बिजनेस करना है उतना बिजनेस कीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। बोलेंगे भाई कोई दिक्कत, बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत। तो कितने चंद पैसों में, कितने पैसों में, चंद पैसों में इसने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार के लिए परमिशन दे दी। ऐसा क्यों हुआ? तो इसके समय पर फर्रुखसियर से बात करने के लिए एक शिष्टमंडल, एक डेलीगेशन आया था, मतलब एक दल आया था, जिसके अध्यक्ष कौन थे, जॉन सुरमन थे। मैंने आपको मुगलों के टाइम पे भी बताया, और साथ में किसको लेकर आए, डॉक्टर हैमिल्टन को लेके आए।
डॉक्टर हैमिल्टन क्यों लेके आए थे? अंग्रेज बड़े चालू रिसर्च करके आए, रिसर्च करके आते हैं कि भाई फर्रुखसियर जो है ना, उसको कुछ दिक्कत है, बैठने में दिक्कत होती है उसको कुछ। फर्रुखसियर के किसी गलत जगह पे एक फोड़ा निकला हुआ था, बेचारा ठीक से बैठ नहीं पाता था। अब ठीक से नहीं बैठ पाता था तो उसको इतिहासकार लिखते गंभीर बीमारी की वजह से ठीक से नहीं बैठ पाता था। अब गंभीर बीमारी के बारे में अंग्रेजों को पता चल गया, बोले इसकी गंभीर बीमारी को ठीक करते। तो अपने साथ इस डेलीगेशन में जो व्यापार की बात करने आए, एक डॉक्टर को लाए हैं। अब इसके सामने बैठे फर्रुखसियर टेढ़ा टेढ़ा सा बैठता था, आ, ऐसे ऐसे होता था बैठते टाइम। उन्होंने पूछा कि जहाँपना क्या दिक्कत है, व्हाट्स योर प्रॉब्लम? तो उसने बोला नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ ठीक है। बोले नहीं नहीं आप बताओ जी, हम लगता है आप कुछ बीमार हैं, कोई दिक्कत है। ये डॉक्टर साहब कोई भी रोग हो दुनिया का उसको ठीक कर देते हैं, कुछ तो हो बताओ तो सही, तुरंत ठीक है। अब बेचारे उसका भी इलाज नहीं हो पा रहा था, उसने बोला यार देख ही ले, परेशान तो चल ही रहा हूँ, मरता क्या ना करता। उसने बोला जी दिक्कत मेरे ऐसे ऐसे है, और उसने अपनी दिक्कत दिखाई। तो फिर हैमिल्टन ने भी उसके सुई लगाई, तो उसने ठीक कर दिया। क्या बोलोगे? तो ये डॉक्टर जो आपका विलियम हैमिल्टन था, इसने उसका इलाज ठीक कर दिया। और इलाज जब ठीक हो गया तो ये इतना खुश हो गया, इतना खुश हो गया, तब इसने दिया, ऐसा नहीं अपनी बीमारी ठीक हुई है तब इसने ये गिफ्ट दिए। बोला भैया दस हज़ार में ये लो सूरत, तीन हज़ार में ये लो बंगाल, बिहार, उड़ीसा, काम खत्म। ठीक है सर जी आवाज़ अच्छे से नहीं आ रही। बच्चे आवाज़ अच्छे से घरवाली की आती है सिर्फ। दुनिया में अगर आपको किसी और की आवाज़ अच्छी लगने भी लग जाए तो आप नकार देना, कह देना इस दुनिया में किसी की आवाज़ अच्छी नहीं है। मेरी आवाज़ अच्छी आपको लगने लगे तो ये गलत बात है। आपको आवाज़ मधुर लगनी चाहिए किन्हीं और की, ऐसा ना करो मित्र। आवाज़ आती है कम तेज, देखो तेज़ आवाज़ में मैं पढ़ाता नहीं, मुझे लगता है कि तेज़ आवाज़ में सब्जी बेचनी चाहिए सिर्फ। एक छात्र को मधुर आवाज़ में, धीमी आवाज़ में, मंद आवाज़ में पढ़ना पसंद होना चाहिए। और ये एक मानसिक नियम भी है कि आपकी याददाश्त, अगर आपके मतलब आप बहुत देर तक चीज़ों को स्टोर करना चाहते हैं तो आप शांत पढ़ना सीखिए। और शांत कोई बोलता, आप कोई चिल्लाएगा, आप किसी रैली में जाओगे ना, वहाँ नेताजी चिल्ला के कुछ भाषण देंगे, आप घर जाएंगे कुछ याद नहीं रहेगा। वहीं आप अकेले कमरे में शांति से दो लाइन सुनिए, आपको बहुत दिनों तक याद रहेंगी। तो ये नियम होता है छात्रों के पढ़ने का, थोड़े कम वॉल्यूम पे पढ़ा कीजिए, मेमोरी अच्छी रहेगी। तेज वॉल्यूम पे पढ़ोगे तो मेमोरी ख़राब ही होनी है, ये बात याद रखना मेरी। इसलिए मैं कभी तेज़ नहीं बोलता। पहले मैं बोलता था, मुझको भी बाद में पता चला हम लोग को इस पृथ्वी पे हम लोग अबोध हैं, अज्ञानी हैं, मैं भी आप भी, हम लोग बहुत कुछ सीखना है, धीरे धीरे सीखेंगे।
तो भैया ये जो दस्तक है, अब अंग्रेजों को बढ़ावा मिला या नहीं मिला बिजनेस के लिए? आप कहेंगे जी हाँ, बहुत बढ़ावा मिला। इसी दस्तक के कारण अंग्रेज सत्रह सौ सत्तावन का प्लासी लड़ेंगे, ठीक है। प्लासी कहाँ पे हुआ था? बंगाल में। और इसी दस्तक के कारण अंग्रेज बक्सर का युद्ध लड़ेंगे सत्रह सौ चौंसठ में, 1764 में, और खुद को अंग्रेज स्थापित कर देंगे किस युद्ध के द्वारा? बक्सर के द्वारा। और शुरुआत किससे होगी उनके शासन की? आपका प्लासी के द्वारा, प्लासी के शासन। फर्रुखसियर ले गया हमारा नाश? नहीं ले गया। थोड़े से पैसे में, अपने फोड़े के चक्कर में, अपनी फुंसी के चक्कर में पूरे देश को बेच दिया इसने, फर्रुखसियर ने, इसलिए वो घृणित है, ठीक है। चलो जी, कोई बात नहीं, ये तो बात हुई अंग्रेजों के आने की, क्योंकि हम अब आगमन पढ़ रहे हैं, फिर मैं आगे आपको पढ़ाऊंगा कि अंग्रेजों ने किस तरह से भारत पे आकर के कौन कौन से युद्ध लड़े। आंग्ल मराठा युद्ध हम पढ़ेंगे, आंग्ल मैसूर युद्ध हम पढ़ेंगे, ठीक है। आपके कर्नाटक जो फ्रांसीसी वॉर हुआ उसको हम पढ़ेंगे। डेनिश लोग कब आए थे? 1616 में, ये क्रम मैं आपको बता चुका। पहली फैक्ट्री 1620 में ट्रैंकोबार में बनाई इन्होंने। फ्रांसीसी 1668 में भारत में आए, उनकी पहली फैक्ट्री फ्रैंको स्कैरो ने बनाई। ये बहुत नहीं पूछे जाते परीक्षाओं में, ये जस्ट कॉमन फैक्ट है। अब आते हैं, अच्छा मैंने आपको कल एक बात बताई थी, स्वीडिश बताओ, स्वीडिश भी तो आए थे भारत में। स्वीडिश मुख्यतः चाइना में व्यापार करने के लिए आए थे, ये तो बेचारे मजबूरी में इंडिया आए। स्वीडिश लोग कब आए? 1731, 1731, क्या बोलोगे? 1731 में। तो ये तो भारत में आने का एक क्रम था, कौन कौन लोग कब कब आए। अब हम लोगों को एक बात जाननी है, कर्नाटक युद्ध। क्या आप लोग मुझे बताइए, पहले मैप में देख करके आप मुझे बता सकते हैं कर्नाटक किधर है इस नक्शे में? कर्नाटक देख करके यस और नो। देखो, हर तैयारी करने वाले छात्र को एटलीस्ट भारत के नक्शे का ज्ञान होना ही चाहिए। जहां बैठ के तैयारी करते हो उसके सामने एक छोटा सा नक्शा भारत का लगा लीजिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप लोग तैयारी कर रहे हो और गवर्नमेंट जॉब आप चाहते हैं, क्योंकि सरकार आपको पूरे जीवन भर वेतन देगी, तो मूर्खता का परिचय ना देना कि आप तुक्के से नौकरी लगना चाह रहे हो। आज का समय तुक्के से लगने का नहीं है, आज के समय में अच्छे छात्रों का सिलेक्शन होता है, तुक्के वाले जमाने चले गए। तो क्या बोलेंगे आप यहाँ पर? तो उतनी मेहनत करनी है। कर्नाटक बताइए तो क्या बोलोगे भैया? ये रहा कर्नाटक। तो अंग्रेज कहाँ पर आ गए थे भैया? सूरत में आ गए थे। तो आपका यहाँ बंगाल में भी इनको क्या बोलोगे? बंगाल, बिहार, उड़ीसा में इनको मिल गया। तो ये लोग क्या करना चाहते थे कि भाई जिन लोगों की यहाँ पर शक्ति है, तो इन्होंने कर्नाटक युद्ध ही क्यों लड़ा? क्योंकि कर्नाटक में फ्रांसीसी एक्टिव थे। अब इनके सामने दो चीजें थी, एक तो अपने बिजनेस को बढ़ाना और एक जो लोग यहाँ पर बिजनेस कर रहे हैं उनको हराना। यानी इनके टाइम पे जैसे पुर्तगाली हुए, मान के चलो पुर्तगालियों को इन्होंने हराया, फ्रांसीसी हैं, डच हैं, तो इन सब लोगों को हराना भी तो है, तभी तो अपना शासन उनका मजबूती का शासन होगा।
तो क्या बात हुई मित्र, उसके लिए इन्होंने सबसे पहले कर्नाटक वॉर लड़े। कर्नाटक, तो सबसे पहले हम कर्नाटक युद्ध पढ़ेंगे। तीन युद्ध हैं ये। आज हम कर्नाटक के पहले युद्ध के बारे में जानेंगे और फिर कल की कक्षा, कल मतलब सोमवार की कक्षा से कर्नाटक के दूसरे और तीसरे युद्धों की तरफ फिर हम पढ़ेंगे। ठीक है, एक बार थम्स अप करके बताइए। कुछ दोस्त लिख रहे हैं सर आवाज़ बहुत कम आ रही है, क्या मेरी आवाज़ आ रही है या नहीं? एक बार थम्स अप करके बताएं दोस्त, ताकि मैं देख पाऊं कि आप लोगों के पास आवाज़ आ रही है। कम की बात ना बताएं, ये बताओ आवाज़ आ रही है या नहीं। जो मैं बोल रहा हूं वो आप समझ पा रहे हो? और जो दोस्त लिख रहे थे कि कम आवाज़ आ रही है, वो एक बार कमेंट सेक्शन में देखिए, इतने सारे थम्स अप आ रहे हैं, इसका मतलब आपके फ़ोन में कोई दिक्कत है मित्र। ठीक है, देखो इतने सारे थम्स अप आप सब लोग देख पाए, तो अब नहीं लिखना, इसका मतलब आपके एंड से कोई दिक्कत है, नहीं तो ये सारे बच्चों को आवाज़ नहीं आती। और थोड़ी बहुत अगर आवाज़ इधर उधर होती है, हो सकता है कि कुछ परेशानी हो, देख लेना भाई, थोड़ा बहुत होगी नहीं। ओके है जी आवाज़ एकदम। Rajveer, Ashok, Dheer Singh, YouTube, Meena Kumari, very good. तो कर्नाटक युद्ध की बात करें, क्यों कर्नाटक युद्ध में कौन है दुश्मन? अंग्रेज वर्सेज फ्रांसीसी। अंग्रेज वर्सेज फ्रांसीसी। जो फ्रेंच लोग हैं, फ्रांसीसियों को हम क्या कहते हैं? ये फ्रेंच हैं। अब इन दोनों चीज़ों में अंतर है। अंग्रेज आप जानते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं? ब्रिटिशर्स, ब्रिटिश बोलते हैं। जो इनकी ईस्ट इंडिया कंपनी है वो है एक प्राइवेट कंपनी। कैसी कंपनी थी? प्राइवेट कंपनी, जिनके एम्प्लॉयज़ का वेतन उस कंपनी की तरक्की से ही मिलेगा। कंपनी तरक्की करेगी तो जो काम करने वाले लोग उनको वेतन मिलेगा। लेकिन जो फ्रेंच कंपनी है वह है एक सरकारी कंपनी। अब भैया सरकारी काम तो राम भरोसे, उनको कोई ज़्यादा मतलब ही नहीं है। तो फ्रांसीसी कंपनी अंग्रेज कंपनी के सामने घुटने इसीलिए टिका देगी क्योंकि एक तो उनकी पॉलिसीज कैसी हैं, सरकारी नीति है। उनकी कैसी थी नीति? प्रॉफिट उनको गेन करना ही है हर हाल में, उनको स्ट्रगल करनी ही पड़ेगी। लेकिन इनका क्या है, नहीं भी होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि फ्यूचर नहीं है कोई भी। और कोई भी एक गवर्नर यहाँ पर तो उसको मिलते थे प्राइज, कोई भी एक आदमी जो लीडरशिप में होता था उसको प्राइज मिलते थे कोई बड़ा काम करने के लिए। यहाँ ये कंपनी कोई प्राइज देती नहीं थी, उसको मतलब ही नहीं था हारो या जीतो। क्यों भैया ये ऐसा क्यों कर रहे थे? दरअसल में दोस्त मैं आपको बताऊं, इस पूरी दुनिया में स्पेन पहले सबसे बड़ी ताकत रहा, ताकतें बदलती रही हैं। फिर फ्रांस बहुत बड़ी ताकत रहा और ये विकसित देश भी हैं। फ्रांस के बाद में ताकत किस पे चली जाएगी? ईस्ट इंडिया कंपनी की वजह से ही ब्रिटेन पर ताकत चली जाएगी। और जब दुनिया में सेकंड वर्ल्ड वॉर बना तो आज के टाइम पर दुनिया में सबसे बड़ी शक्ति कौन है? यूएसए, अमेरिका। तो ताकतें बदलती रहती हैं।
सबसे पहले दुनिया में राज हुआ करता था स्पेन का, फ्रांस का, फ्रांस के बाद में ब्रिटेन का टाइम आया। तो जो ये फ्रांस लोग हैं, इनका जो पतन हो रहा था, क्योंकि ये कहते ना कि भाई अब शक्ति का स्थानांतरण होगा, तो क्यों होगा? तो उन लोगों ने क्या कर दिया कि भाई खुद में एक ढील देनी शुरू कर दी अपने शासन के लिए, उतना मतलब बोलते ना कि भाई एक अटेंशन वो लोग नहीं दे पाए। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो यही हमको देखना है। तो इसके लिए सबसे पहले आता है क्या आपका, सबसे पहले आता है कर्नाटक युद्ध। कर्नाटक जानते हैं मैप पे किधर है? कर्नाटक की उस टाइम पर राजधानी थी अर्काट। कर्नाटक का जो नवाब था, नवाब का मतलब राजा, अनवरुद्दीन था। अब इस टाइम पे अंग्रेज भारत में शासन कर रहे थे या व्यापार कर रहे थे, एक बात बताइए। तो आप कहेंगे अंग्रेज इस टाइम तक भारत में क्या कर रहे थे जी? बिजनेस, व्यापार कर रहे थे। अंग्रेजों का जो हेडक्वार्टर हुआ करता था वो इस टाइम पे हुआ करता था मद्रास। बंबई को भी ये देखते थे, कलकत्ता को भी, और अंग्रेजों का एक गवर्नर हुआ करता था मोर्स। तीनों नामों को देखिए, मद्रास, बंबई, कलकत्ता। एक बार मैप पे देखेंगे, मद्रास, बंबई, कलकत्ता। बताइए मैप पर देख करके एक बार नजर आप रखेंगे कहां पर मद्रास है। मद्रास, तो आप क्या बोलेंगे, जो चेन्नई है यही मद्रास है। ठीक है, तो मद्रास हो गया आपका। मद्रास क्या था? ये आपका ईस्ट इंडिया कंपनी का हेडक्वार्टर था। तो दिक्कत, बंबई और कलकत्ता को भी यहीं से कंट्रोल करते थे। कलकत्ता है आपका, और साथ में बंबई को भी, मुंबई जिसको हम कहते हैं। अच्छा भैया, फ्रांसीसियों की क्या स्थिति थी वह भी जानो। जो फ्रांसीसी थे, फ्रांसीसियों का मुख्यालय था पांडिचेरी। फ्रांसीसियों का मुख्यालय था क्या आपका? पांडिचेरी। चंद्रनगर, कराईकल, माहे और सूरत, ये फ्रांसीसियों के थे। और फ्रांसीसी कंपनी क्या थी? एक गवर्नमेंट कंपनी थी। ईस्ट इंडिया कंपनी एक प्राइवेट कंपनी थी। कोई दिक्कत? मद्रास और पांडिचेरी के बंदरगाह किसके अधीन थे? कर्नाटक के अधीन थे। पहले मुझे बताइए फ्रांसीसियों का हेडक्वार्टर कहां पर है? पुडुचेरी। मैप पे बताएंगे पुडुचेरी किधर है। पुडुचेरी बताएंगे, पुडुचेरी, कराईकल, माहे। तो देखना दूसरा पेन लेंगे एक, पुडुचेरी। तो पुडुचेरी कहां पर है? ये रहा। तो ये क्या था? ये फ्रेंच हेडक्वार्टर है। तो दोनों हेडक्वार्टर आसपास हैं कि नहीं है ये बताएंगे। कराईकल और आपका साथ में माहे, माहे, ये सब किसके इलाके हैं? ये फ्रेंच के हैं। तो मित्र एक बात बताइए मुझको कि यहां व्यापार के लिए टकराव होगा या नहीं होगा, और साथ में यहां पर जो पोर्ट थे, पोर्ट का मतलब बंदरगाह जो समुद्र में, ये सब किसके थे? कर्नाटक के नवाब के अधीन थे, कर्नाटक के नवाब के अधीन थे। तो क्या बोलेंगे भैया, जिन जगहों पर हेडक्वार्टर बना रखे थे किस किसने? फ्रेंच लोगों ने और ब्रिटिश लोगों ने, उनके जो बंदरगाह थे, भैया किसका हेडक्वार्टर है? अब आप लोग बता पाएंगे ये किसका हेडक्वार्टर है मद्रास, बताएं एक बार।
सारे लोग बताएंगे मद्रास में किसका हेडक्वार्टर था, तो बोलेंगे ब्रिटिश लोगों का। मैं आपसे बोलूं दोस्त पांडिचेरी में किसका हेडक्वार्टर है, आप कहेंगे जी भैया फ्रेंच लोगों का हेडक्वार्टर था। और इनके जो पोर्ट हैं वो किसके अधीन थे? कर्नाटक के अधीन थे। तो सीधी सी बात है ना, कर्नाटक का नवाब जिस पक्ष में रहेगा वो मजबूत रहेगा। जी हाँ। तो पहला कर्नाटक युद्ध कैसे होगा देखेंगे। पहले कर्नाटक युद्ध, इसके लिए कई जगह पर आपको 1740 से 48 लिखा मिलेगा, उस डेट को आप करेक्ट कर लेंगे। 1746 से 48 एकदम सही डेट है। इसका कारण था ऑस्ट्रिया का युद्ध। ऑस्ट्रिया कितने लोग जानते हैं कि भारत में स्थित है? यस और नो? ऐसे कितने लोग हैं जो ये जानते हैं कि ऑस्ट्रिया भारत में स्थित है? मैं देखना चाहूंगा, वो यस लिखें कि हाँ जी ऑस्ट्रिया भारत में है। सारे के सारे नो लिख रहे हो, कोई यस वाला एक भी नहीं है? है कोई कोई है यस वाला, वेरी गुड। तो दोस्त ऑस्ट्रिया आप जानते हैं कि भारत में नहीं है, ऑस्ट्रिया एक स्वत, अपना आप में स्वतंत्र देश है जिसकी राजधानी वियना है। अब ऐसा थोड़ी था कि सिर्फ भारत में ही ये कंपनियां युद्ध कर रही थी, व्यापार तो ये अन्य देशों में भी कर रही थे। तो ये अंग्रेज और फ्रेंच लोग ऑस्ट्रिया में भी थे, तो ऑस्ट्रिया में इनकी जो सेनाएं थी वो आपस में भिड़ गई। तो सीधी सी बात है कि जहां जहां पर ये लोग बिजनेस कर रहे थे, ये प्राइवेट और गवर्नमेंट कंपनी हर एक जगह पर आपस में भिड़ गई। इतनी बात तो मानोगे, ऐसा है ना कि कहीं और लड़ाई हुई, भाई तुम्हारी कहीं रिश्तेदारी में लड़ाई हो गई, रिश्तेदार रिश्तेदार की लड़ाई, तो जहां जहां उनके सब रिश्तेदार हैं वो भी तो दुश्मन हो जाएंगे। जी हाँ। तो ऑस्ट्रिया के युद्ध की वजह से क्या हुआ कि बेचारे सब जगह लड़ गए। इंडिया में क्यों लड़े, उसका एकदम से कारण हुआ कि एक अंग्रेज अधिकारी बर्नोट था, इसने दो फ्रेंच जलपोत अपने कब्जे में लिए और जला दिए। मतलब फ्रेंच दो जहाजों को इसने डुबो दिया। किसने? अंग्रेज अधिकारी बर्नोट ने। तो यहां पर भी एक ऐसी कंडीशन इन्होंने क्रिएट कर दी, क्योंकि जंग चल रही है, जंग और मोहब्बत में सब कुछ जायज है, तो ठीक है जी। तो अपने कब्जे में लिए और जला दिए। अब कारण मिल गया कि लड़ने का। तो यहां पर क्या था कि 1741 में डूप्ले भारत आया था। ये एक फ्रांसीसी गवर्नर है, बहुत इंपॉर्टेंट है। डूप्ले इंडिया कब आया? मैंने आपको बता दिया। अंग्रेजों की तरफ से कौन था? मोर्स हुआ करता था, मोर्स। इतनी बात में कोई दिक्कत? डूप्ले बहुत शानदार आदमी है। डूप्ले के पास पॉलिसी थी, लेकिन कहते हैं कि फ्रांसीसियों का जो भविष्य है वो अंधकार में था, उन लोगों को पता ही नहीं था उनको क्या करना है। क्योंकि डूप्ले ने जब कमांड संभाली तो जो सहायक संधि, आप किसके लिए पढ़ते हैं इतिहास में एक नाम पढ़ते होंगे सहायक संधि वेलेजली।
बोले यस और नो, कभी ये नाम सुना है? तो सहायक संधि का जो जनक है वो आपका डूप्ले ही है। लेकिन ये गवर्नमेंट कंपनी थी, इसने डूप्ले को वापस बुला लिया था। डूप्ले के खिलाफ जब लोगों ने कान भरे डूप्ले की प्रसिद्धि को देखते हुए, तो फ्रांस लोगों ने उसको वापस बुला लिया। बोले भैया तुम फ्रांस वापस आ जाओ, तुमसे ना हो पाएगा। और डूप्ले बहुत बेहतरीन काम कर रहा था। कहते हैं कि अगर डूप्ले को वापस ना बुलाया गया होता तो जो आज आप इतिहास पढ़ते हैं कि भारत पर अंग्रेजों का राज, वो इतिहास आप पढ़ते भारत पर फ्रांसीसियों का राज। वो इतना शानदार लीडर था फ्रांसीसियों की तरफ से। लेकिन इसको वापस बुला लिया गया। वो आगे मैं आपको बताऊंगा कि क्यों बुलाया गया वापस, क्या कारण थे। डूप्ले ने ला बुडाने की मदद से, ला बुडाने की मदद से मद्रास को अपने कब्जे में ले लिया। आप कहेंगे भैया मद्रास तो अंग्रेजों का हेडक्वार्टर था। किसका हेडक्वार्टर था ये? अंग्रेजों का। और ये ला बुडाने कौन है? ये मॉरिशस का गवर्नर था और ये भी फ्रेंच की तरफ से ही है, फ्रेंच लोगों की तरफ से, क्योंकि फ्रेंच का कब्जा आपका मॉरिशस में भी था। तो डूप्ले की नजर किस पर थी? तो भैया जो मद्रास अंग्रेजों का हेडक्वार्टर था वो किसके कंट्रोल में आ गया? एक बार कमेंट सेक्शन में बोले। फ्रांसीसियों ने उसको अपने नियंत्रण में ले लिया या नहीं? डूप्ले की सोच समझ की वजह से। और मॉरिशस का अपनी सेना लेकर आया लाबुडाने, उसने आक्रमण किया। अब क्योंकि मद्रास ले लिया, अब भैया कर्नाटक का नवाब बैठा हुआ, बोला भैया मेरे इलाके में तुम कैसे लड़ रहे हो भाई, तुमको इतनी हिम्मत किसने दे दी, युद्ध कर रहे हो हमारी जगह के लिए, मद्रास मेरा कि तेरा, हमको कोई पूछ ही नहीं रहा है। डूप्ले ने चुपचाप से लेटर पहुंचा दिया अनवरुद्दीन के पास। बोला बाबूजी आपके लिए ही तो कर रहे हैं, ये मैं आपको ही दूंगा मद्रास। अनवरुद्दीन ने कहा अच्छा हमारे लिए सेवा कर रहे हो, राजा के लिए? उसने बोला हाँ जी आप ही के लिए तो सेवा कर रहे हो। बोला ठीक है फिर तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई ज़रूरत हो तो बताना बेटा, पैसा वैसा की कोई बात हो लड़ने में, युद्ध में, सैनिक वैनिकों को। उसने बोला ठीक है ताऊ जी बता देंगे। तो यहां पर एक बात आपको समझनी होगी कि मद्रास को अपने कब्जे में ले लिया तो डूप्ले को किसको देना है? ये नवाब को देना है। अब ये थोड़ा सा लालची आदमी है लाबुडाने, इसने बोला कि भाई ये क्या बात हुई कि नवाब को दे देगा इसको, हमने इसलिए जीता है इसको, हमने इसको जीतना उसके पीछे क्या कारण है? तो इसने बोला नहीं कारण कुछ नहीं है, ये नवाब का हमको एक सपोर्ट सिस्टम मिलेगा, हम लोग मजबूत होंगे यहाँ पर इंडिया में। उसने बोले मजबूती मजबूती सरकारी कंपनी की मजबूती के बारे में क्यों सोच रहा है तू, खुद के बारे में सोच। उसने बोला नहीं, क्योंकि वो एक ईमानदार अधिकारी था। ये एक भ्रष्ट अधिकारी है, इसने चुपचाप अंग्रेजों से चार लाख रुपए ले लिए। इसने बोला मेरी वजह से ही तो कब्जे में लिया इसने मद्रास, मद्रास मैं तुमको देता हूं। इसने <laughs> सारा खेल बिगाड़ के इसने अंग्रेजों को मद्रास दे दिया, चार लाख रुपए अपनी जेब में दे दी। अब आप सोचते होंगे भैया कोई गुलाब का फूल थोड़ी एक मद्रास यहाँ से लेके यहाँ दे दिया। कहने का मतलब है क्योंकि इसी की वजह से जीते हैं तो इसने एक ऐसा समर्थन उनको दिया कि भाई मेरी तरफ से कोई युद्ध नहीं होगा, और डुप्ले के पास उतनी शक्ति नहीं थी कि वह उनको हरा पाए। बात समझे? तो भैया मद्रास वापस चला गया अंग्रेजों के पास कि नहीं? मद्रास वापस गया या नहीं? अब मद्रास वापस अंग्रेजों के जाने से पहले की एक तुरंत बात मैं आपको बताता हूं, जिसको बोलते हैं सेंट टोमे का युद्ध। तो ये महफूज खान कौन है? अनवरुद्दीन खान का बेटा है, नवाब का बेटा है। अनवरुद्दीन ने बोला बेटा ये पागल बना रहे हमारा, ये हमको मद्रास वद्रास नहीं देंगे, जाकर के मद्रास पे कब्जा लो। दस हजार की सेना लेके महफूज खान को भेजा और इधर फ्रांसीसियों के उस समय तक नियंत्रण में था मद्रास, अभी अंग्रेजों को दिया नहीं गया था, क्योंकि अंग्रेजों को तो एक प्रॉमिस दिया है सिर्फ, किसने? लाबुडाने ने, कि युद्ध नहीं होगा। तो यहां पर ये पैराडाइज नेतृत्व कर रहा था। पैराडाइज कौन है? लीडर है इस युद्ध का फ्रांसीसियों की तरफ से। एक क्रॉस लगा हुआ ना, इसका मतलब है महफूज खान बेचारा मारा गया, अनवरुद्दीन का बेटा मारा गया, कर्नाटक के नवाब का बेटा मद्रास तो छोड़ो, मद्रास तो मिला ही नहीं, बेटा और मारा गया। अब मुझे ये बता दो आप थोड़ा सा एक बात बता के कि मद्रास फिलहाल में किसके कंट्रोल में पहुंच चुका है? मद्रास पहले अंग्रेजों का था, आप कहोगे भैया ये फ्रेंच लोगों के, क्योंकि यहां पर पैराडाइज क्या है, जीत चुका है। तो आप कहेंगे कि भैया इसी मद्रास को देने का प्रॉमिस किसने कर दिया? बुडाने ने। बुडाने ने पैसे ले लिए ईस्ट इंडिया कंपनी से। बुडाने कहता है कि मद्रास किसका होगा? मद्रास दे दिया गया ईस्ट इंडिया कंपनी को। इस बात से सहमत है? इस बात में कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी को? ठीक है, अब आगे की बात समझेंगे। अब भैया अनवरुद्दीन तो खिलाफत में है, उसने भी तैयारियां की कि भाई मारूंगा मैं इनको फ्रांसीसियों को। ठीक है, यहां पर एक बात देखेंगे, युद्ध छिड़ा क्यों था जरा बताएं। आप कहेंगे भैया युद्ध ऑस्ट्रिया में शुरू हुआ था, उसकी वजह से ये लोग हर जगह लड़ गए। तो ऐसा हुआ कि एक्सला सेपेल की संधि हो गई, किस किस के बीच में? ब्रिटेन और फ्रेंच के बीच में। तो जहां कहीं भी युद्ध चल रहे थे, और ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट डेट है, एक्सला सेपेल की संधि कब हुई?
एक्स ला सेपेल की संधि 1748 अंग्रेज और फ्रेंच के बीच में हुई। उन्होंने कहा कि दुनिया में हम जहां कहीं भी लड़ रहे हैं, हम अपने अधिकारों के लिए अब लड़ते नहीं हैं, शांति से साथ मिलकर काम करेंगे। जो तुम्हारे हित की जगह है वो तुम ले लो। जैसे घर का बंटवारा होता है, घर का बंटवारा होता है ना, ठीक है तुम्हारे वैल्यू की चीज़ है ये तुम ले लो, कम ज़्यादा करके थोड़ा बहुत भैया लड़ाई को ख़त्म करो। तो अंग्रेजों को तो भैया मद्रास चाहिए था, अंग्रेजों ने मद्रास ले लिया। फ्रेंच लोगों को लगा कि अब भारत में मद्रास उतना काम का नहीं है, तो फ्रांसीसियों ने अमेरिका में एक हिस्सा था लुईवर्ग, वहां भी झगड़ा चल रहा था, इन्होंने लुईवर्ग ले लिया। मतलब पूरी दुनिया में इन्होंने हिस्से बांटे, भैया लुईवर्ग हम लेंगे, उसने बोला इंडिया का मद्रास हम लेंगे। तो क्या बोलेंगे, कोई दिक्कत कोई परेशानी? बहुत बढ़िया दोस्त, आपका एप्लीकेशन पर क्लास चल रही है, एप्लीकेशन पर यूपीएसआई और जीडी दोनों बैच में क्लास चल रही है आपकी। जो लोगों के पास पहले से ऐप था वो लोग एप्लीकेशन में देख सकते हैं, जो लोग यूट्यूब पे जुड़े हुए हैं, क्योंकि आज की क्लास यूट्यूब पे होगी और अब आज के बाद में आपकी क्लास होगी मंडे को, मंडे से तो सिर्फ एप्लीकेशन पे क्लास चलेगी, ठीक है। कोई दिक्कत कोई परेशानी? और ये क्लास ही है। फिर हम कल से पढ़ेंगे आपका अगले बार में द्वितीय कर्नाटक युद्ध को। दूसरा कर्नाटक युद्ध क्यों हुआ? दरअसल में हैदराबाद के निज़ाम की मौत हो जाएगी और मौका मिलेगा इन दोनों कंपनियों को फिर से लड़ने का, और ये फिर से लड़ेंगी, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर एक छोटी सी बात इसको याद रख लेना कि हैदराबाद का मैं आपको सारी चीज़ें समझाऊंगा, ये लिख लेना। हैदराबाद का निज़ामुल मुल्क है जिसका बेटा था नासिर जंग, ये साथ था ईस्ट इंडिया कंपनी के, और इसका जो पोता है उसने बोला भैया जो बेटे को गद्दी पे मत बैठने दो। पोता कह रहा गद्दी पे मैं बैठूंगा, बेटा नहीं बैठेगा। पोते का नाम मुजफ्फर जंग है, तो वो गद्दी पे बैठने के लिए फ्रांसीसियों का सहारा ले, क्योंकि अंग्रेज और फ्रांसीसियों को तो मौका चाहिए, वो मौका इनको मिलता था। निज़ाम जो मुल्क है उसकी मौत हो जाएगी 1748 में जब एक्सला सेपेल की संधि हुई, और वही इसकी मौत के बाद में इन दोनों को, दोनों भेड़िए हैं ये, इन दोनों भेड़ियों को मौका मिला कि भैया फूट डाली जाए। एक पोते के साथ हो गए उत्तराधिकार की लड़ाई में और एक बेटे के साथ हो गए, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी किस किस का साथ देगी? नासिर का। नासिर कौन है, क्या बोलोगे आपका कर्नाटक में अनवरुद्दीन के साथ ही रहेंगे, फ्रांसीसी चंदा साहिब के साथ और मुजफ्फर जंग के साथ हो जाएंगे। अभी आप इन लोगों को जानते नहीं, सिर्फ ये जानते मुजफ्फर पोता है और नासिर जंग बेटा है। इन दोनों में अनवरुद्दीन को आप जानते हैं, अभी चंदा साहिब को आप नहीं जानते, इसके बारे में मैं बताऊंगा, ठीक है। ठीक है प्रदीप जी, पार्टी डन। कोई दिक्कत कोई परेशानी? दोस्त ये जितने भी क्वेश्चन आप पूछ रहे हैं, चश्मा लगा हुआ है या नहीं, इन सब के लिए कॉलिंग टीम पे फ़ोन किया करो, क्लास में सिर्फ पढ़ने आया करो, प्लीज़ रिक्वेस्ट है।
नहीं तो चश्मा क्या लगाओगे, सिलेक्शन भी नहीं होगा, चश्मा लगना तो दूर की बात है। क्लास में बहुत अच्छे से पढ़ना है। टीम ने आपके लिए एक हेल्पलाइन नंबर भी दे रखा है, बच्चों तक पोस्ट कर दो, कोई भी बात रहा करे आप इस हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके अपनी कोई भी परेशानी वो पूछ सकते हो। मेडिकल की, सर्टिफिकेट की, कागज़ की कोई समस्या है उसके लिए टीम अवेलेबल है। सुबह नौ बजे से शाम छः बजे तक आप फ़ोन कर सकते हो उन लोगों को, ठीक है। और बहुत फ़ोन आते हैं, वेट भी करना है उसके लिए, ऐसा नहीं है कि मैं फ़ोन मिला रहा हूँ तो फ़ोन नहीं लगा है, क्योंकि दोस्त उस पर हज़ारों कॉल डेली आती है आई वी आर पे, और इतने सारे लोग सिर्फ तुम्हारी बात के लिए हैं वो, कि आप लोगों के सॉल्यूशन कर पाएँ वो सैकड़ों लोग, इसीलिए, ठीक है। तो ये कल से हम, कल क्या मतलब मंडे को मैंने आपको बताया, मंडे आपकी क्लासेस रहेंगी, ठीक है। और कल ऐसा नहीं है कि ये हिस्ट्री की क्लास मंडे होगी, कल हिंदी वाली क्लास होगी, तो हिंदी की जो साढ़े नौ बजे क्लास होगी वो आपकी क्लास होगी, ठीक है मित्र। तो बाकी आपका मिलेंगे मंडे को इस हिस्ट्री की क्लास में। Thank you, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत, नमस्ते। कक्षा आपको कैसी लगी, जो चीज़ें मैंने आपको समझाई समझ आई कि नहीं, मिलते हैं एप्लीकेशन में मंडे को। Thank you. और दोस्त जो लोग इस बैच से जुड़ना चाहते हैं, मैं आपको फिर से गाइड कर देना चाहता हूँ कि आप लोग इतिहास विषय को पढ़ रहे हैं तो इतिहास उतना मतलब आप लोग अगर इसमें पहले पढ़ चुके हैं तो दोबारा इसको समय आपको खर्च नहीं करना है। रिसेंट में अगर आपने पढ़ा है, किसी भी, आप किसी भी टीचर की वीडियो देख सकते हैं इसके लिए, किसी भी प्लेटफॉर्म की वीडियो आप देख सकते हैं, जो आपको पसंद टीचर आता हो, जो समझ में आते हो उनकी क्लासेस आप कर लीजिए, क्योंकि इतिहास उतना बड़ा विषय नहीं है कि इस पर आप बहुत एफर्ट लगाएं। जिन लोगों ने पढ़ रखा है, जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो साथ चलते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। मैं प्रॉमिस करता हूँ जो भी इतिहास के क्वेश्चन आएंगे आप परीक्षा में बना के आएंगे। Thank you, नमस्ते, जय माँ सरस्वती।